एक जो रूमर था वो कन्फर्म हो चुका है कि MIUI 14 अपडेट के बाद बहुत सारे ऐसे डिवाइस है जिसमें शौमी का ओफिशली डाल पैडिया मैसेज बॉक्स तेखने को मिल रहा है जो जी हाँ रेडी मिनोट टेनिस के लेटस MIUI 14.0.3.0 के अपडेट के बाद शौमी का देते हैं और अपडेट सेक्शन में चेक करेंगे तो आपको मई 2023 का सिक्रीटी पैश देखने को मिलेगा एक चीज़ अगर आप ध्यान देंगे आप अपडेट साइज काफी बड़ा है जो कि ये 502 अपडेट के लिए 5200 बहुत ज्यादा होता है जो कि आपको इस इस चल रहे थे वो सभी चीज़ फिक्स हुआ या नहीं और अगर ये अपडेट आपको नहीं मिला है तो कैसा आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं हमने अपने रेडिमी नोट टेनेस को MIUI 14.0.3.0 की स्टेवल अपडेट में अपडेट कर लिया है और आप यहां पे देखेंग होता है या नहीं तो यहां पर अपडेट स्टार्ट हो चुका है यहां यहां पर देख सकते हैं डेवलोपर भी कभी नाम दिया गया है और होम में जाकर देखा देते कि मैसेज अपलिकेशन रिप्लेस नहीं हुआ है लेकिन एक चीज़ आप ध्यान जरूर दीजेगा जैसे अब मेनू पर जाएंगे अब आपको शामी का ओफिशली मैसेज बॉक्स देखने को मिल गया है यह जो मैसेज बॉक्स है मुझे गूगल के मैसेज बॉक्स से काफी जादा बढ़िया देखने को मिलता है फर्स्ट टाइम उपन करेंगे तो आपको चॉइस करना पड़ेगा कि आपको गूगल मैसेजर चाहिए या शामी की ओफिशली मैं तो वह शामी का ओफिशली के साथ ही जाओंगा और उसके बाद जो भी मैसेज बगरा है वो हर एक चीज आप शामी के ओफिशली मैसेज बॉक्स में यूज़ कर सकते हैं जैसा कि यहां पे देख रहे हैं और मे उनों इसे अपडेट कर लीजिए उसके बाद ही थोड़े बहुत चेंज देखने को मिलेगा और डिवाइस पहले से काफी जादा अप्टिमाइज हो चुका है जिहां जितने भी हीटिंग इशु वाला पॉब्लेम था वो फिक्स हो चुका है इविन अगर आप गेम खेलते तो भी आपको हीटिंग ओड़ने को नहीं मिले गा और अगर आप गेम खेलता है गेम खेलते है और टीवाइस इट होता है तो गेम कफी ज़ोग फटा है थो भी आपको देखने को नहीं मिले बाद रहिए कैमरा तो इससे पहले मैंने कुछ वीडियो शूट किया था इस फो Fram Rate के आसपास आपको Fix Frame Rate देखने को मिलता था, वो यहां से फ़िटा दिया गया है, और अविस्टरी पॉस्टरी आपको Fram Rate का ओप्शन देखने को मिलता है, बाद आपकी फीचर जो है, वो आप्टिमाइस करके दिया गया है, बाद रहाँ पे बैटरी बेकप का क्या हाल है, तो देख सकते हैं मैंने अपने device को total 8 hours 23 minutes use किया है full charge करने के बाद और अभी भी मेरे device में 76% battery बचा हुआ है इस हिसाब से आप बोल सकते हुए कि battery backup में भी improvement हुआ है तब चलते हैं यहाँ पे CPU floating को test करते है कि कैसा perform देखने को मिलता है सबसे पहले okay कर देते हैं and performance को यहाँ पे start कर देते है तो गराब देख सकते हैं किस तरह सा जा रहे तो game में आपको average performance मिलने वाला है उतना high level performance नहीं मिलेगा बट यहाँ पर hitting issue बहुत कमी देखने को मिला है और gyro वगेरा इसके next video में हम लोग test करेंगे वो भी on game खेलने के time है और बात रहे कि इस update को आप कैसे install कर सकते हैं तो देखिए update को install करना बहुत ही easy है simply आपको setting पर आना about phone and इस option पर click करना है update application open हो जाएगा and simply यहाँ पर check करना है अगर यहाँ पर update available होगा MIUI 14.0.3.0 वाला को show हो जाएगा simply download करके install कर सकते है in case update show नहीं होता है तो description box में में इसका download link दे दूँगा आप वहाँ से जाके easily download कर सकते हैगा download करने को simply इस application को open करना है update application को continuous तरह से tap करना है additional update features are on हो जाएगा 3.0 पर click करना है choice update package उसके बाद आपने जो file download किया है उसे select करना है select करने को update package verify होगा ध्यान रहे data connection enable होना चाहिए क्योंकि verification के लिए data connection enable होना ज़रूरी है उसके बाद ही आपके device में successfully latest MIUI 14.0.3.0 का stable update install हो जाएगा और यह जो update है अभी मिवाई पाइलेट टेस्टर के लिए है अगर आप एक मिवाई पाइलेट टेस्टर है तो ही आप इस update को install कर सकते है अगर आप एक stable user है आपको कुछ दिन इंतिजार करना होगा और यह update आपके device में show हो जाएगा यह मैंनो जो यह method बता है आपको installation वाल thank you